हेलो स्टुडेंट्स कैसे है आप अच्छे हैं पड़ाई सुचाल रूप से चली हुई है ओके बेटा तो लाश्ट राइम हम डिसकस करने लग रहे थे टाइप ओप सर्कुलेशन उस टाइप ओप सर्कुलेशन में हमने दो तरीके का सर्कुलेशन किया था इंट्रा सेलूलर जो सेल के अंदर सर्कुलेशन होता है विदिन दा सेल जैसे की यूनी सेलूलर और फिर दूसरा था एक्स्ट्रा सेलूलर एक्स्ट्रा सेलूलर जो सेल के बाहर सर्कुलेशन होता है अब जो एक्स्ट्रा सेलूलर है ये दो परकार का था जिसमें खुद का ब बोडी फ्लूट नहीं है दो परकार का जिन में खुद का यानिके खुद की बोडी फ्लूट नहीं है तो उसको हमने एन्वार्मेंटल फ्लूट सर्कुलेशन का था और एकजांपल बताया था आपको हाइडरा वगेरा लेकिन जिसके अंदर खुद की बोडी फ्लूट है तो उसको हमने बताया था Body Cavity Fluid Circulation, अब Body Cavity Fluid Circulation में किसी में Body Cavity है, किसी में Body Cavity नहीं है, अब जैसे हमने देखा Plenty Alimentis के अंदर Body Cavity नहीं है, पैरन काईमा Body Fluid Circulation नाम दिया था उसको, दूसरा फिर हमने एसकरीश यहनी के Round Home के अंदर देखा, Body Cavity थी बट वो फॉल्स थी, उन ही में से वो Body Fluid Circulate करता है, फॉल्स सी लों थी वहाँ पर, फिर तीसरा था Blood Vascular System, जो आज का अनला टोपिक रहेगा, फिर उसके बाद हम डिस्कुस करेंगे, Lymph Vascular System, तो आज का टोपिक है, बलर Vascular System, तो यह मैंने पहले भी आपको बताया था, कि यह Higher Organisms की Characteristics है, किसकी Higher Organism की, इसके तीन अधभूत पार्ट्स होते हैं, नमबर एक, बलड वैसल्स, बलड हैं वैसल्स, नमबर दो, बलड, और नमबर तीन, हर्ट, इसके तीन कंपोनेंट हैं, इस ब्रड़ वास्कुला सिस्टम के तीन पार्ट हैं, कौण कौण से, बलड वैसल्स, दूसरा है खुद बलड और तीसरा हर्ट जो हमारा प्रिवेंस सिस्टम होता है जो ट्रांस्पोर्ट सिस्टम होता है यह में बिल्कुल उसी तरिकेश होता है बिल्कुल रिजेंबरेंस करता है उसे बिल्कुल सिमिलर जैसे जो बलड वेर्संस है वो जो हमारे जो यह रोड्स होते हैं जो सड़के होती है यह उनकी तरह का जो बलड है वो क्या है बस वो बस है और जो हमारा हार्ट है वो क्या है बस स्टेंड यानि कि जिस तरीके से टांस्पोर्ट सिस्टम होता है जिसमें रोड चाहिए उनके ओपर वहिकल यानि कि बसिस के रूतमा में वहिकल चाहिए और फिर एक स्थान से दूसरे स्थान पर regulation के लिए हमें bus stand भी चाहिए उसी तरीखे से ये prevent system, blood vessels, blood or heart अब हम इनको आज पढ़ने वादे हैं जैसे पहने लेते हैं blood vessels ये छोटी भी हो सकती है, ये लंबी भी हो सकती है, ये tubes these are small or large elastic tubes ये छोटी ये बड़ी elastic tubes which carry, which carry, क्या, pure or even pure blood ये pure मिले जाती है, और impure blood ये इनके अतर, blood pure भी हो सकता है, depend करता है कि ये blood vessel कुन सी है और impure भी हो सकता है, impure ठीक है, दूसरा, ये heart की तरफ भी blood को सप्लाई करती है, और heart से organ की तरफ भी blood को सप्लाई करती है अभी ले लेता हूँ, the blood vessels, the blood vessels, which supply, which supply, blood, to organs, या tissue जो blood vessels, tissue को या organ को blood supply करती है, और heart, blood, उनको है, efferent efferent, ये word देखना है, a, double, f, e, r, e, and d, efferent, blood vessels करती है efferent, blood vessels, लेकिन जो tissue से, या organ से, blood को receive करती है, ड्रेयर करती है, वाविश खीचती है, उनको हम efferent blood vessels करेंगे, why, why, the blood vessels, why, the blood vessels, which receive, वहाँ से खीचती है, blood, from organ, और tissue, तो उनको हम, उन blood vessels को हम, efferent, ये आए है, यहाँ ए है, इत्यान रड़ा, यहाँ ए है, efferent, बलड, वैसेंस, efferent, और efferent, बलड़ वैसेंस, तो एक औरगन को सप्लाई करने वादी, बलड़ वैसेंस, एक औरगन से बलड़ को लेने वादी, बलड़ वैसेंस, तो वह जैंगी, different, और efferent, बलड़ वैसेंस, ये जो बलड़ वैसेंस, ये मुख्यत है, तीन टाइज की होती है, इनके function के आदार पे, इनकी जो structure है, उसके आदार पे, टाइप ओफ बलड़ वैसेंस, टाइप ओफ बलड़ वैसेंस, एक तो, आरटरी, दूसरी, वैसे, ताइपस ओफ, ताइपस ओफ, बलड़ वैसेंस, नुम्मर एक, आरटरीज, पिलूल है, आरटरी, एक होती है, आरटरीज, यह पिलूल बन गया, ज्यादा आरटरीज है, दूसरा, वैस, और तीसरा, इन एकी फाइन प्रांचीज होती है, आरटरीज की भी फाइन प्रांचीज होती है, उनको कैपिलरीज कहते हैं, कैपिलरीज, कैपिलरीज, यह कैपिलरीज जो है, यह इनकी फाइन प्रांचीज है, अब जो आरटरी और जो वैन है, आरटरी और वेन को, अगर हम तोनों डिफरेंस के लुग पणनें दोनों को, तो मैं बिल्कुल क्या होजेगा, इनका, इनके जो श्ट्रक्चर है, जो इनके जो डिफरेंस है, इनके जो मॉर्फोलोजी में हो, वो सारा difference पता लग जाएगा तो मैंने करता हूँ मैं यह लिखता हूँ are trees are trees और इस तरव मैंने क्या लिख्या wins समझे are tree or wins number one their wall जो इनकी wall होती है is thick इनकी wall thick होती है and more elastic to do see elastic भी जाता होती है अब इस में इस में क्या हो जाएगी आप लिखते कि their wall जो है वो कैसे हो जाएगी their wall is thin and less elastic less elastic जो इनकी wall है वो ठीक है artery की और जो vein है उनकी wall थोड़ी सी थीवाद अब जिसकी wall मूटी होगी उसका न्यूमन नेरो होगा और जिसकी wall पतली होगी उसका न्यूमन ब्रोड होगा देर ल्यूमन इस नेरो देर ल्यूमन इस ब्रोड ल्यूमन का जिसे मादी ये अगर ये दिवार अगर मूटी है ल्यूमन होता है जो सेंटर का जो एम्टी स्पेस होता है सेंटर एम्टी स्पेस वो ल्यूमन कहलाता है अगर इसकी दिवार अगर पतली है देखो अब ये बताओ कि किसकी दिवार मूटी है इसकी दिवार मूटी है तो इसका ल्यूमन कम मिलेगा अंदर का नेरो एम्टी स्पेस कम होगा इसकी दिवार पतली है इसका ल्यूमन अंदर का जो खाली स्थान है वो ज़्यादा होगा ल्यूमन यह अगला हम इसकी हम ब्रड़ ऐसे की स्ट्रक्चर भी करेंगे तो यह और बेचे तरीक के से कलियर हो जाएगा इन दोनों के बिच में डिफ्रेंस अब यह खास इसको इंपोर्टेंट लिखे इस पॉइंट को दीज केरी दीज केरी प्योर मलट है यह कैसा अर्ट लेके जाती है आर्ट्री प्योर बट एक अर्ट्री ऐसी है जो प्योर नहीं लेके जाती एक है कुणसी है पल्मोनरी आर्ट्री एकसेट एकसेट पल्मोनरी आर्ट्री देखें इस पॉइंट को समझना है बहुत इंपोर्टेंट आर्ट के स्ट्रक्चर और उसकी मेकेनिजर्म और उसकी वर्किंग में मदद मिलेगी सभी आर्ट्री प्योर ब्लड लेके जाती है प्योर का मत्रा होता है ओक्षीजिनेटिड जिसमें ओक्षीजन मिली हो वो प्योर ब्लड मना जाता है ओक्षीजिनेटिड और जिसमें शियोटू जाता हो उसको इन प्योर ब्लड मना जाता है डियोक्षीजिनेटिड तो प्य अब इसी तरीक्टे से इसका भी पॉइंट है क्या दीज कैली इंप्योर ब्लड कुनसा इंप्योर ब्लड एक्सेप्ट कुनसी पल्मोनरी वेड पल्मोनरी वेड अब इस पॉइंट को बहुत जरूरी समझे नहां अपने सभी आरट्री प्योर बड लेके जाती है एक आरट्री प्योर ब्लड लेके नहीं जाती उसका नाम है प्लमोनरी आरट्री यह आरट्री कहां जाती है लंग्स में अब लंक्स में कैसा ने कि जाएगी है इन फे लंक्स करेगा उसको । तो अकली तो लंक्स mean जाने वाली जो और एट्री है जो लंक्स Is Bueno जाने वाली जो आरेट्री है उसका क्या नम है pulmonary wave वो कैसा लेके आएगी तो यह exception है definition की अगर बात की जाए artery और wave की तो आपको बताना है जो heart से दूर लेके जाएगी बलट away from the heart वो artery माननी जाएगी और जो toward heart आए heart की तरफ आएगी तो वो क्या माननी जाएगी wave अगला point बहुत important दीज कैरी बलट away from the heart away from the heart और यह दीज कैरी बलट toward the heart देख दूर ऐसे दीज कैरी बलट toward the heart यह heart की तरफ लेके जाएगी यह heart से दूर रेके जाएगी बहुत important point हम अपनी body के अंदर देखते हैं जैसे जो हमें ऊपर दिखाई देती है नहीं जैसे ऊपर superficial वो वेल होती है या रट्री वो वेल होती है और जो deeply seated होती है अंदर होती है टिशू के अंदर मास के अंदर जो मैं दिखाई नहीं देती वो आर्ट्री होती है दीज आर डीप सीटिड दीज आर डीप सीटिड यह अंदर की तरफ होती है और यह कैसी होंगी दीज आर सूपरफिसियल सूपरफिसियल यह Guys यह बाहर से दिखाई दे गया मैं जो यह यह से दिखाई देती है यह वालो यह दिखाई देने लग रही है यह क्या है वें वें है जो जिस्पे मिलॉकोस लगते है डॉप्टर इंट्राविनस देते हैं यानिके वेड में डालते हैं और वेड बाहर होते हैं, सूपरफिसियल, अगरा इन में वोल्स नहीं होती, हैं नो वोल्स, यानिके मान दीजे ये क्या है और तो इसमें इस तरीके की ये वोल्स नहीं होती, इन में बहुत सारी वोल्स होती है, तो इसमें ये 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 वोल्स होती है, ठीकर, अच्छे की बताओ, जब दैथ हो जाती है किसी ओर्गनिजम की, तो आर्ट्री और बलड जो आर्ट्री और शोरी वें दोनों में बलड है तो किस बलड वैसल का जो बलड है उपानी बन जयता है अगला पॉइंट किस का बन जयता है सबस आर्ट्री का अगला पॉइंट नेक्स्ट आँ दीज विकम्स इप्टी आफ्टर टेथ जैसे ही और गेनीजन की डेथ होती है तो इल जो आलटरी में जो ब्रड़ होता है ना वो पानी बन जाता है मतलब कैंने मतलब वो खदी हो जाती है लेकिन इल में क्या रहेगा बलट इन वेंस बलट रिमेंस प्रेजेंट इवन आफ्टर डेथ डेथ के बाद भी यह खाली नहीं होती और इन में क्या प्रेजेंट होता है बलट रहता है अच्छे यह बताओ प्रेशर किश में ज्यादा होता है अब यह ज्यादा से ज्यादा डिफरेंस इसलिए करवाने लग रहा हूँ जितने ज्यादा आरट्री और वेल माँ डिफरेंस बता पाओगे हरड के टॉपिक को उतना जल्दी सी अपाओगे ठीक है तो अगरा जो डिफरेंस है यह प्रेशर ओ बलड इस हाई और यह जो प्रेशर है बलड का वो क्या है भही प्रेशर सेंटेंस एजिटीज कैसा है लो कैसा है लो है दूसरी बात यहां फलो ओ बलड जो जो बलड का जो फलो है इस फाश्ट जो बलड का जो फलो है वो तेजकती से फलो करता है यहां कैसा है वो जो फलो है बलड का वो कैसा है सलो कैसा है सलो ठीक जो लार्जेश्ट आरट्री है उसका क्या नाम लार्जेश्ट आरट्री है उसका क्या नाम लार्जेश्ट आरट् लाजेस्ट आर्ट्री का नाम है कुछ सा एयोर्टिक आर्ट एयोर्टिक आर्ट क्या नाम है एयोर्टिक आर्ट या सिस्टेमिक आर्ट शीएज़ए सबसे बड़ी जो आर्ट्री है जो हर्ट से निकलती है एयोर्टिक आर्ट सबसे बड़ी जो वेन है जो लार्जेस्ट जो वेन है उसका क्या नाम है वेना कावा वेना कावा वेना केवा भी कह सकते हैं तो वेना केवा लार्जेस्ट वेन है और एयोर्टिक आर्च लार्जेस्ट आर्ट्री है इसको सिस्टेमिक आर्च या एयोर्टा भी बोलते हैं यह भी पॉइंट आप सब हार्ट की स्ट्रक्चर करेंगे तो उसमें यह आएगा तो यह कुछ डिफरेंस थे आर्ट्री और वेन के अंदर अगर इसके अलावा भी आपको कोई और डिफरेंस मिले तो और भी आपको क्या होगी मदद मिलेगे ऐसा नहीं कि यह आपकर खत्म हो जाते हैं बट हमने इन डिफरेंसीज को इनको डिस्कस किया है जो आम इन हर्ट कटोपिक समझेने में भी मदद करेंगे तो यह था अमदरा आर्ट्री और वेन के बीच में डिफरेंस अब एक और बात है अब आम ये out your way अगर आप समझhy तो ये तोमम है क्या ये तो blood vessels है है न neck체 vessels तो blood vessels की structure कैसे होती है structure of blood vessels structure of blood vessels blood vessels यादि कि जो blood vessels है उसकी structure कैसी होती है यहनिके artery और vein की structure कैसे होती है बड़ वैसर का बतलब होता है artery and vein इसकी structure कैसे होती है अब थोड़ा सा मैं दिखाऊ मान दीजी यह क्या है artery यह क्या है vein और artery की अभी आपने बताई थी यह जो wall होती है यह कैसे होती है ठीक artery की जो wall होती है वो कैसे होती है ठीक और इसकी wall कैसी है ठीक बैस तो इसका जो यह lumen है यह narrow होता है और इसका जो lumen है यह broad होता है यह आपने देखा, अब देखो, इसका ऐसे टीएस काटते हैं, इसका भी टीएस काटते हैं, जब किसी लंबी कोई औबचेक्ट है, और उसको हम चोड़ाइके हिसाब से काटते हैं, तो फिर वो आप को जैसे, जैसे ये मारकर है, लंबा, मैंने इसको ऐसे ट्राफ्वर जैसे काट जैसे काकडी को, खेरे को, घीया को आप लंबी है उसको चोड़ाई के हिसाब से काटते हैं तो वो कटने के बाद जब आप देखेंगे तो ऐसे गोल दिखाई देगा आपको यह मारकर का यह जो एंड है यह पूरा मारकर नहीं दिखाई दे रहा है यह क्या दिखाई देरा है, बस यह होल गोल एंड, इसको T.S करते हैं टेस का मतलब, जब कोई लंबी ऑब्जैक्ट है तो उसको चोड़ाई के तरफ से काटना है ट्रांसवर सेक्षन से काटना तो हम इनका काटते हैं section, तो हमें यह इस तरीके की दिखाई देंगी दोनों, खिक है, दोनों की दोनों एक जासे, अब इनकी तीन layers, एक यह वादी उपर layers, इस इस तरीक मैं दिखा रहा हूं, यह क्या है, आरे ट्री, और यह क्या दिखा रहा हूं, वे, यह वे, यह इसकी ऊपर की, अब यह एक, इसको तूनी का external कहते हैं, क्या कहते हैं, तूनी का external, यह इसकी, तूनी का external, आउटर कोट, अब आगी की बीच वाली कोट, यह वाली, यह क्या है, तूनी का मीडिया, यह इसकी तूनी का मीडिया, आप ज्यान से देखो, जो तूनी का मीडिया है, जो मिडल कोट है, वो किसकी मोटी है, वो आर्टरी की है, इसकी यह पदली है, और यह जो अंदरवादी है, यह, यह होगया, तूनी का इंटरना, यह भी क्या है, तूनी का इंटरना, अब द्यान से देखो, यह तूनी का जो इंटरना मैंने दिखाए, इसका नाम लिखती है, यह है, तूनी का, तूनी का का मतलब होती, कोड, तूनी का वार्ट कहीं पर भी बिच है, आपको बाइलोजी में, उसका मतलब होता कोड, उसका मतलब होता कवरिं, उसका मतलब होता सीथ, उसका मतलब होता लेयर, तो टूनी का वार्ट कहते है, तूनी का इंटरना, देखो, टूनी का एंटरना मतलब एंटरना मतलब बाहर वाली, तूनी का मीडिया मतलब बीच वाली, यह इसकी बीच वाल जो टूनी का इंटरणा है वो फर्दर दो लेयर बनाती हैं तो ये मोटी-mोटी दिखा रहा है तो दaign को ध्याठे में जलिए है इलास्टिक मेंब्रेन ये ये जो गारक से मेंने की है ये क्या है इलास्टिक मेंब्रेन और इस Elastic Membrane से यह मैंने यह ऐसे दिखाई भी है जो सेल इसको कहते हैं Endothelium Endothelium यानि कि जो टूनी का इंटरना है वो फर्दर दो लेर से बनी है एक यह बाहरवारी लेर इसका नाम है Elastic Membrane इसमें White और Yellow Elastic Fiber होते हैं और इस Elastic Membrane के नीचे यह और लेयर है यह जो सेलसी सेलसी मैंने दिखाई उसको क्या कहते हैं Endothelium यानि कि Endothelium सबसे अंदरवाली लेर उसके उपर Elastic Membrane यह दोनों मिलके Endothelium and Elastic Membrane दोनों मिलके क्या बनाती है टूनी का इंटर्णा इसमें भी सेम ऐसे है यह क्या है Elastic Membrane और यह क्या है Endothelium Endothelium and Elastic Membrane दोनों मिलके सबसे अंदरवाली कोट बनाती है और अंदरवाली कोट को हम क्या कहेंगे Tunica Interna क्या नाम है Tunica Interna अब इसमेल मुख्यबाद ख्यात देखने योप्यबाद यह है यह अंदरवाला portion है यह इसका अंदरवाली वैसे तो यह एक जैसी दिखाई देरी यह भी यह भी देख़वा यह दोनों दिखा यह नहीं लिए लेक जैसे इतनी ही यह है इतनी लेकिन अंतर फिर कहा आया अंतर आया जो आर्टरी है उसका यह लूमन होता है अंदर वाला जो खाली स्थान जैसे यह पैंड है यह पैंड की कैप है इसका यह जो अंदर वाला जो पोर्शन है यह खाली वाल इसका लूमन नेरो है लूमन क्या है नेरो और इसका लूमन कैसा है प्रोड वाइड यानि के आर्ट्री की जो दिवार है वो मुट्टी है इतनी कोटी वेन की दिवार पतली है हमना आरेट्री और वेन में डिफरेंस किया था किसकी दिवार मॉट्टी थी आरेट्री की दिख रहा है किसकी पतली थी वेन की दिख रहा है लूमन किसका नेरो था आरेट्री का लिखवाय था और लूमन किसका ब्रोड है वेल का लिखवायदा, वो बात और ये बात, दोनों यहां पर, अब इसमें जो टूनी का मीडिया है, यह मोटी है और इसमें के जो टूनी का मीडिया है यह पदली है, और इस टूनी का मीडिया में स्मूथ मसल्स होती है, क्या होती है, स्मूथ मसल्स, यह जो मैंने दिखाई ह यह smooth muscles है, यह भी एक competition आप क्योंसर वानता है, smooth muscles, in which coat, in which tunica of blood vessels, smooth muscles are present, tunica media, और यह smooth muscles, यह जो muscle है, यह circular pattern में एरेंज है, ऐसे देखो, यह circular pattern में एरेंज है, इसमें भी smooth muscles है, इसकी भी टूनी का मेडिया में स्मूथ मसल्स सर्कूलर पैटरन में ही अरेंज हैं अंतर क्या है फिर यहां ज्यादा स्मूथ मसल्स है जिसके काँ टूनी का मेडिया मोटे हो जाती है यहां पर smooth muscles है, circular arrangement में हैं लेकिन वो थोड़ी सी कम है, जिसके कान tunica video की जो thickness है, जो मोटा है वो कम हो जाएगी, बैसे यही कार्णत है, इसका albumen बड़ा बन जाता है और इसका albumen narrow बन जाता है, ठीक है, तो यह structure of blood vessel, हमने RT और वेर, दोनों को TS काट के देखा, और कुछ यह पाया, तील कोट होती है, tunica external, tunica media, tunica internal, अब यह photo देखें आपने, RT और वेर में जो difference आपने किया ना, उन दोनों के नीचे, इन दोनों के photo मना देखें थाकि, और भी आप difference लिख सके, अब यह होगे, बुन, आप देखो थोड़ा सा, यह अब में, जो structure of blood vessel से है, अब इसकी, जब हम TS देखते हैं, तो तील कोट होती है, तूनी का एक्स्टरना, तूनी का एक्स्टरना, अब तूनी का एक्स्टरना बताओ, कैसी है यह, आउटर कोट है, ठीक, यह, अब, loose connective tissue से बनी हुई है, पलस, loose connective tissue के साथ साथ, इसमें, white and yellow fibers है, और यह, परिवेंट करती है, परिवेंट, फ्रों रेप्चरि, फ्रों रेप्चरि, आउटर कोट है, loose connective tissue की बनी हुई है, उसके साथ, yellow and white elastin fiber होते हैं, और यह, bread vessel को फटने से बजाती है, दूशा, टूनी का, मीडिया, बीजवारी ले, यह, मीडल कोट है, किस-किस के मीडल, outer or inner, इसमें, smooth muscles है, और किस arrangement में है, circular arrangement के अंदर है, circular arrangement के अंदर muscle सकती है, और जो तीसरी हमारी लेयर है, वो हट्टूनी का, इंटर्मा, इसकी दो लेयर सकती, एक तो, elastic membrane, और दूशा, endothelial, endothelial layer, ठीक है, इसमें से कौन सी लेयर, lumen को गहती है, endothelial, फिर हम तरह जाता है, किस टूनी का मीडिया, किस के ठीक होती थी, आर्ट्री की, और elastic membrane किस की मोटी है, आर्ट्री की, वो हम आपको अभी difference में बताया था, तो ये टूनी का मीडिया, और टूनी का, एक्ष्टरना और टूनी का, इंटरना, ये डाइग्राम, ये उनकी कुछ बाती, तो ये था structure of blood vessels, blood vessels की study को क्या कहते है, साथास, बताएं, study of blood vessels, study of blood vessels, अरे वाही, एक तो कोई डॉक्टर बनेगा, आप मैंसे, तो थोड़ी सी चाहता हैं, कैसा के साथ आएं, सीखें, डून्डें, मैं बताओं ये आप बताता हूं के, चलो मैं बताता हूं, एंजियोलोजी, क्या कहते हैं, एंजियोलोजी, एंजियोलोजी, study of blood vessels, यहां तक आपको आरे ट्री वेल में डिफरेंस, बर्ड वैसल के structure और उनके जो ये जो points ये सब आपको यहां तक आना चाहिए, नेक्स्ट लेक्चर में हम discuss करेंगे, बर्ड वैसल करने के बाद अगला component of blood vascular system, that is blood, okay.